जय जिनेन्द्र। आज हम जैन दर्शन के अनुसार तीन लोक की क्या रचनाएँ हैं, विश्व की क्या रचनाएँ हैं, इसको हम समझेंगे। सबसे पहले हम मंगलाचरण नमोकार मंत्र से प्रारंभ करते हैं। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोये सव्वसाहुणं। ऐसो पंच नमो यारो सव्वपावपणाशनो मंगलाणं च सव्वेसिं परमं हवै मंगलम। जय जिनेन्द्र। जैसा कि आज हमारा विषय है Jain Cosmology, अर्थात जैन दर्शन के अनुसार विश्व क्या है, लोकाकाश क्या है, अलोकाकाश क्या है, जैन दर्शन ने विश्व को क्या माना है, किस तरह का माना है, स्वर्ग कहाँ है, नरक कहाँ है, मनुष्य कहाँ रहते हैं, तिर्यंचों का निवास स्थान कहाँ है, मोक्ष कहाँ है, इन सब बातों की हम चर्चा आगामी लगभग एक घंटे पंद्रह मिनट तक करेंगे और अंत के पंद्रह मिनट हम प्रश्नोत्तर के रखेंगे। आप में से किसी को भी कोई प्रश्न हो तो आप अवश्य पूछिएगा। सबसे पहले तो हम ये समझे कि जैन दर्शन में विश्व को किसी के द्वारा किया हुआ नहीं माना है। जैन दर्शन के अनुसार ये विश्व अनादि निधन है। इस विश्व को न तो किसी ने बनाया है और न ही कोई इस विश्व को नष्ट कर सकता है। जैन दर्शन कहता है कि यदि कोई ये मानता है कि विश्व को किसी ने बनाया है तो सबसे पहला प्रश्न उठता है कि आखिर उस व्यक्ति को किसने बनाया। यदि भगवान ने दुनिया को बनाया है तो भगवान को किसने बनाया है, कि और किसी बड़े वाले भगवान ने? तो यदि और किसी बड़े भगवान ने उन भगवान को बनाया है तो उन बड़े भगवान को किसने बनाया है, कि और भी किसी महासत्ता ने उनको बनाया है? तो प्रश्न उठेगा कि उस महासत्ता को किसने बनाया? आखिर कहीं ना कहीं जाके हमें ये कहना पड़ेगा कि वो जो बहुत बड़ी महासुपर सत्ता है उसको किसी ने नहीं बनाया है, वो बनी बनाई है, वो स्वयं से है, अनादि से है, उसको बनाने वाला कोई नहीं है। तो जब एक वस्तु दुनिया में बनी बनाई हो सकती है तो पूरा विश्व क्यों नहीं बना बनाया हो सकता है? इस विश्व को बनाने वाले की आवश्यकता कहाँ है? आप लोगों में से किसी को भी मेरी आवाज़ आ रही हो, मैंने प्रेजेंटेशन स्टार्ट किया है, कुछ लोगों का है कि ये प्रेजेंटेशन उन्हें सुनाई, उन्हें नहीं दिख रहा है या नहीं सुनाई में आ रहा है, तो मुझे एक भी जना जिसको सुनाई में दे रहा है, जिसको मैं दिख रहा हूँ, वो कम से कम अपना मैसेज डाल दे ताकि मुझे कंफर्म हो जाए कि ये प्रेजेंटेशन प्रॉपर स्मूथली चल रहा है। Okay, thank you so much Sonali ji, thank you, <laughs> just making sure. तो हम बात कर रहे थे कि यदि हमें अंततः यह मानना पड़ेगा कि इस विश्व को किसी ने नहीं बनाया है, यदि एक भी चीज बनी बनाई सिद्ध हो सकती है तो सारा विश्व बना बनाया क्यों नहीं सिद्ध होता है। दूसरी बात यह कि यदि हम ये मानते हैं कि भगवान ने इस दुनिया को बनाया है तो हम प्रश्न पूछेंगे कि भगवान ने इस दुनिया को कहाँ बैठ के बनाया है। जिस जगह बैठ के बनाया है वो जगह भगवान से पहले थी कि भगवान ने उसको बनाया? यदि वो जगह पहले से थी तो एक चीज सिद्ध हो गई, यानी कोई न कोई दुनिया, कोई जगह, कोई क्षेत्र भगवान के पहले से सिद्ध हुआ। यदि वो क्षेत्र पहले से था तो उस क्षेत्र को फिर किसने बनाया? वो क्षेत्र तो अनादि निधन सिद्ध हुआ ना। और यदि भगवान ने किसी जगह पे बैठ के नहीं बनाया तो आखिर बिना जगह के कोई भी वस्तु का अस्तित्व कैसे रहेगा? कहने का तात्पर्य है कि हम अनेक प्रश्न कर सकते हैं, भगवान ने किस काल में बनाया, किस क्षेत्र में बनाया, किन चीजों से बनाया। आखिर कोई ना कोई वस्तु चाहिए हमें बनाने के लिए। यदि हम आज हम किसी मकान को बनाते हैं तो हमको मकान को बनाने के लिए ईंट, चूना, पत्थर, सीमेंट आदि वस्तुओं की आवश्यकता होती है। तो ये सारा विश्व बिना परमाणुओं के, बिना कोई सामग्री के कैसे रचेगा, कैसे बनेगा?
क्या? तो इसलिए हमें यही मानना होगा कि इस दुनिया को किसी ने नहीं बनाया है, ये दुनिया स्वयं से बनी बनाई है, अनादि से है और अनंत काल तक चलती रहेगी। साइंस भी हमारी इस बात को सिद्ध करता है कि इस दुनिया में न तो कोई परमाणु किसी के द्वारा बनाया गया है और न ही किसी परमाणु का नाश हो सकता है। Energy can not be created nor it can be destroyed, it only changes its form. Molecule can not be created nor it can be destroyed. दुनिया की कोई चीज, एनर्जी हो चाहे मॉलिक्यूल हो चाहे कोई चीज हो, दुनिया की कोई चीज न तो उत्पन्न की जा सकती है और न उसका नाश हो सकता है। वास्तव में केवल पदार्थ अपने स्वरूप को बदलते हैं, न तो नया कोई पदार्थ उत्पन्न होता है न नष्ट होता है। तो इसलिए सबसे पहले तो हम ये समझे कि दुनिया बनी बनाई है, इस दुनिया को बनाने वाला कोई ईश्वर नहीं है और न ये दुनिया कभी नष्ट होगी होगी। इस संसार का एक भी परमाणु, एक भी जीव कभी नष्ट होने वाला नहीं है, ना हमारा अभाव होगा। अभी बहुत सारी बातें चल रही है कोरोना के बारे में, लोग बहुत भयभीत, आशंकित, डरे हुए हैं। लेकिन जिन्हें भी अपने आत्म तत्व का श्रद्धान होगा वे कहेंगे कि आत्मा तो अजर अमर है, आत्मा कहीं जाने वाली, आत्मा का कहीं मरण होने वाला नहीं है, आत्मा का अभाव होने वाला नहीं है। ये आत्मा केवल एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाएगी। यदि आज हम मनुष्य गति में हैं तो मनुष्य गति को छोड़कर कहीं और जाएँगे, और वो भी हमारी आयु पूरी होगी तो हम जाएँगे, बिना आयु पूरे हुए बिना हम जाएँगे नहीं। और हमारे मनुष्यपने का जो सार है, यदि आज भी हम उसमें अपना मनुष्य भाव का सार है धर्म आराधना, तो यदि हम आज भी हम धर्म आराधना नहीं कर रहे हैं तो मनुष्य भाव प्राप्त करने का वैसे भी हम कौन सा फल ले रहे हैं। इसलिए सबसे पहले हमें ये भय मिट जाना चाहिए कि हमारा मरण होगा। दूसरा, हमें ये भी भ्रांति मिट जाना चाहिए कि हमारा कोई नया जन्म हुआ है। हम अनादि से हैं, अनंत काल तक रहेंगे। दुनिया की एक एक वस्तु अनादि काल से है और अनंत काल तक रहेगी। इस दुनिया में कोई पदार्थ नया उत्पन्न नहीं होता, कोई पदार्थ नष्ट नहीं होता। अब जैन दर्शन क्या मानता है विश्व को, जैसा कि हमारा सब्जेक्ट है कि Jain Cosmology क्या कहती है, तो Jain Cosmology ये कहती है ये विश्व जो है ये छह पदार्थों से मिलके बना है। और विश्व का मतलब केवल आज को हमारा जो नॉन वर्ल्ड है वही नहीं है। विश्व माने संसार, पूरा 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 ब्रह्मांड, पूरा का पूरा लोक, ये समग्र लोक, ये पूरा विश्व, ये छह द्रव्यों से बना है। छह द्रव्यों में एक हम हैं चैतन्य, एक पुद्गल है जो हमें दिखाई देता है, एक आकाश है। आकाश किसे कहते हैं? जैन दर्शन के अनुसार आकाश का मतलब है जगह, स्पेस is equal to Akash.
दुनिया में जो लोग आकाश नीला नीला ऊपर मानते हैं कि आकाश ऊपर है, नीला नीला है, तो जैन दर्शन उस नीले नीले बादलों की रचना को आकाश नहीं कहता है, क्योंकि जो नीला है, पीला है, लाल है, वह सब बादल है। जो रंग है वो बादल का गुण है, पुद्गल का गुण है, और पुद्गल जो है वो आकाश द्रव्य से भिन्न है। इसलिए आकाश हमारे यहाँ जगह को माना गया है, स्पेस को आकाश माना गया है। सर्वत्र आकाश है, ऊपर ही नहीं है, आकाश नीचे भी है। मैं बैठा हूं आकाश में बैठा हूं, ये पृथ्वी आकाश में है, ये धरती आकाश में है, संसार की सारी रचनाएं आकाश में है। जगह इस जगह जो है वो ऐसी कोई जगह नहीं है जहां जगह नहीं है, इसलिए ऐसी कोई जगह नहीं है जहां आकाश नहीं है। आकाश सर्वत्र है, सर्वव्यापी है। सारी दशों दिशाओं में आप कहीं भी चली जाए, चार दिशाओं में, चार विदिशाओं में, ऊपर नीचे, दशों दिशाओं में आप कहीं भी चले जाएं, आकाश का अंत आने वाला नहीं है। आकाश सर्वत्र है, सर्वव्यापी है। इस अनंत आकाश के ठीक मध्य में एक लोकाकाश है, जिसमें सारे तीन लोक की, ऊर्ध्वलोक, मध्यलोक, अधोलोक, तीन लोक की रचनाएं उस अनंत आकाश के मध्य में मानी गई है। जो, जो उस अनंत आकाश के मध्य का जितना आकाश है उसे हम कहते हैं लोकाकाश, उसे हम कहते हैं जैनियों का लोक, उसे हम कहते हैं तीन लोक, जहां स्वर्ग है, नरक है, छो द्रव्य है, जहां हम आप हैं, जहां पुद्गल है, जहां धर्म अधर्म है, जहां छो द्रव्य पाए जाते हैं, ऐसा वो स्थान, उसका नाम है तीन लोक, लोकाकाश, हमारी दुनिया, हमारे छह द्रव्यों की रचना। उस लोकाकाश का क्या आकार है, उस लोकाकाश में क्या-क्या रचनाएं हैं, वो अभी हम सब समझेंगे। आप लोगों ने एक जैन प्रतीक देखा होगा जिसके नीचे लिखा होता है परोस परोपग्रहो जीवा नाम। जैन दर्शन का वो प्रतीक चिन्ह माना गया है, और वास्तव में वो जो जैन दर्शन के प्रतीक चिन्ह के रूप में वो जो हमने दिया है, जो लोगो दिया है, जो मोनो दिया है, वो ही हमारे तीन लोक की रचना है। सारा विश्व हमारा उसी के अंतर्गत है। हम देखते हैं उस तीन लोक का एक फोटो हम देखते हैं यहाँ पे।
तीन लोक का फोटो। इस तीन लोक के अंतर्गत जो इसका आकार है वो एक पुरुष के खड़े हुए पुरुष के आकार के समान है। जैसे कोई पुरुष अपने हाथ पर, अपने कमर पर अपने हाथ रखा हुआ हो और पांव फैलाया हुआ हो, किसी पुरुष ने अपनी कमर पे हाथ रखे हैं दोनों और अपने दोनों पांव फैलाए हैं, तो ऐसे कटी पर हाथ रखे हुए पुरुष के समान ये हमारे तीन लोक का आकार है। इसकी ऊंचाई चौदह राजू है। इसकी जो अंदर की तरफ गहराई है वो सात राजू है और इसकी चौड़ाई अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग है। अभी हम दो सेकंड में वो सब चित्र भी हम देखेंगे, तीन लोक का चित्र क्या है। अब ये राजू क्या चीज है, अनेक लोग पूछते हैं राजू क्या है। कुछ लोगों को भ्रमणा होती है कि राजू जो पिक्चर का राजू है, राजू बन गया जेंटलमैन, क्या ये वो राजू है? क्या ऐसे चौदह राजू खड़े हो जाएंगे तो हमारा लोक पूरा हो जाएगा? तो कहते हैं नहीं, ये राजू बिल्कुल अलग है। ये आप जो पीछे चित्र देख रहे हैं ये हमारे लोक का नक्शा है। इधर रख दो। ये हमारे लोक का नक्शा है। बड़ा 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 करो। ये राजू क्या चीज है इसको हम समझते हैं। ये एक राजू में जैन दर्शन के हिसाब से असंख्यात योजन माने गए हैं। एक राजू माने असंख्यात योजन। एक योजन जो है वो आठ हजार मील का माना गया है। तो आठ हजार मील, चार, सॉरी, चार हजार मील का एक योजन है। और माइल्स हम आप सब लोग समझते हैं one point six four kilometre is equal to one mile. तो ऐसे चार हजार माइल्स का एक योजन है और ऐसे असंख्यात योजनों का एक राजू है। और ऐसे चौदह राजू इस लोक की ऊंचाई है। ऊंचाई यदि हम देखें तो कितनी है वो चौदह राजू। इसकी जो गहराई है, लोक की गहराई, वो लोक की गहराई सात राजू है। सात राजू गहरा है। और पूरब पश्चिम ये अलग-अलग जगह अलग-अलग प्रकार से चौड़ा है। सबसे नीचे ये सात राजू चौड़ा है, उसके ऊपर सात राजू जाने पर ये एक राजू कमर के वहां पर एक राजू चौड़ा है। और इससे साढ़े तीन राजू ऊपर जो जाने पर ब्रह्मलोक के वहां इसकी ऊंचाई, इसकी चौड़ाई पाँच राजू है और साढ़े तीन राजू जाने पर इसकी लोक के ऊपर, लोक के ऊर्ध्व भाग में इसकी ऊंचाई, इसकी चौड़ाई एक राजू है। इस प्रकार अलग अलग स्थान पर इसकी अलग अलग चौड़ाई है। जैसे कोई आदमी पाँव फैलाकर खड़ा हो तो नीचे सबसे चौड़ा दिखाई देगा, ठीक उसी प्रकार लोक की सबसे नीचे तल में सात राजू चौड़ाई है। सात राजू ऊपर जाने पर मध्य के वहाँ एक राजू चौड़ाई है। फिर साढ़े तीन राजू ऊपर जाने पर पाँच राजू चौड़ाई है और साढ़े तीन ऊपर राजू जाने पर एक राजू चौड़ाई है। इस प्रकार चौड़ाई इसकी अलग अलग होती गई है और औसत चौड़ाई यदि हम देखें तो वो इसकी लगभग साढ़े तीन राजू है। साढ़े तीन राजू इसकी औसत चौड़ाई है, चौदह राजू इसकी ऊंचाई है और बड़ा।
बड़ा कैसे करोगे?
यदि आप लोग देख पा रहे हैं,
ये इससे चलता है।
चौदह राजू इसकी ऊंचाई है। एक राजू असंख्यात योजन का है, एक योजन चार हज़ार मील, और इसकी मोटाई जो है वो सात राजू है उत्तर दक्षिण दिशा में। चौड़ाई भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न है। नीचे मूल में सात राजू चौड़ाई है, ऊपर मध्य में एक राजू, पाँच राजू ऊपर ब्रह्मस्वर्ग के वहाँ और लोक के अंत में एक राजू चौड़ाई है। क्या आप में से कोई बता सकता है कि इस राजू का घनफल कितना होगा?
नीचे दिखेंगे आप दोबारा चला के नहीं दिखेगा। स्क्रीन को ऊपर करो माउस से। वो जहाँ जहाँ पे हल्के ऊपर जाते हैं।
माउस ना उधर।
वही तो जब से चल रहा है।
इस लोक का जो घनफल है कुल, वह तीन सौ तिरयालीस घन राजू है।
तीन सौ तिरयालीस घन राजू इस लोक का पूरा घनफल है और इसमें छह द्रव्य पाए जाते हैं। अब प्रश्न ये उठता है, अब प्रश्न ये उठता है कि इस लोक में क्या क्या पाए जाते हैं। तो छहो द्रव्य जो है, जीव पुद्गल आदि छहो द्रव्य, वो छहो द्रव्य इस लोक में पाए जाते हैं। इस लोक का आधार क्या है, किसके आधार से लोक टिका हुआ है? तो इस लोक का आधार तीन वात वलय है। वात वलय माने वायु के तीन ठोस वायु, तीन ठोस वायु का ये वात वलय है। सबसे पहले इस लोक के नीचे घनोदधि वात वलय है। घनोदधि वात वलय माने पानी मिश्रित वायु है, अर्थात इस लोक का आधार जल मिश्रित वायु है। तत्पश्चात उसके नीचे जो ठोस घनोदधि माने पहले तो ठोस वायु और जल का घेरा है, उसके बाद में जल मिश्रित वायु है और सबसे नीचे केवल पतली वायु है। घनोदधि माने जल मिश्रित ठोस वायु सर्वप्रथम है, तत्पश्चात ठोस वायु है, उसके नीचे पतली वायु है। ठीक है। इस प्रकार ये तीन वायु के आधार से ये पूरा लोक स्थित है। तो ये रहना पड़ेगा। अब इस लोक की जो अधोलोक की रचना है, हम पहले उसको समझते हैं वो क्या है। कुछ लोगों के प्रश्न आए हैं कि आप इसको आधुनिक जो सोलर हमारा सिस्टम है उससे समझाइए। तो मैं पहले जैन दर्शन के अनुसार तीन लोक की क्या रचना है उसको अपन बात करते हैं, और फिर जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो क्या कह रहा है और हम उससे कैसे हम उस हमारी उसमें और उनमें क्या समानता है और कहाँ कहाँ विषमता है, हम सब उसकी चर्चा करेंगे। पहले जैन दर्शन के हिसाब से तीन लोक की क्या रचना है हम इसको समझ लेते हैं। तो इस प्रकार से तीन वातवलय हैं। तीन वातवलय के बाद इस लोक में त्रस नाड़ी है। त्रस नाड़ी का मतलब यह है कि जहां त्रस जीव पाए जाते हैं, मतलब दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री और पंचेंद्री जीव जहां पाए जाते हैं उसे हम त्रस नाड़ी कहते हैं। अर्थात त्रस जीव जिस स्थान में पाए वो त्रस नाड़ी है। जैनियों में दो प्रकार के जीव माने गए हैं, एक तो त्रस और एक स्थावर। स्थावर उन्हें कहते हैं जो एकेंद्रीय जीव है और त्रस उन्हें कहते हैं जिन्हें एक इंद्रिय से अधिक है, अर्थात दो इंद्रिय से लगाकर पंचेंद्रिय तक के जीव त्रस जीव कहे जाते हैं। त्रस जीव केवल त्रस नाड़ी में ही रहते हैं और स्थावर जीव पूरे लोक में सर्वत्र व्याप्त हैं। स्थावर भी जैनियों में दो प्रकार के माने गए हैं, एक तो सूक्ष्म स्थावर और एक बादर स्थावर। सूक्ष्म स्थावर का मतलब यह है कि जो जीव न तो किसी से रुकते हैं, न किसी को रोकते हैं, जिनका किसी के द्वारा आघात नहीं होता, जो किसी के द्वारा मारे नहीं जाते, जो किसी को मारते नहीं हैं, ऐसे जीवों को हम सूक्ष्म जीव कहते हैं। बादर जीव उन्हें कहते हैं जो किसी के द्वारा रुकते हैं, किसी को रोकते हैं, किसी के द्वारा मारे जाते हैं, किसी के द्वारा उनका घात होता है, वे सब बादर जीव हैं। सूक्ष्म जीवों को रहने के लिए कोई आधार नहीं चाहिए और बादर जीवों को रहने के लिए कोई न कोई आधार चाहिए। बिना आधार के बादर जीव नहीं रह सकते। हम आप जितने भी जीव हैं हम सब बादर हैं। हम किसी से रुकते हैं, हम दीवार आदि से रुकते हैं, हम किस भी सकते हैं। दूसरी बात कि हम, हमें आधार है, हमें पृथ्वी का आज आधार है, लेकिन जो सूक्ष्म जीव है वो निराधार पूरे लोक में सर्वत्र व्याप्त है। जैनियों के अनुसार जीवों की संख्या अक्षय अनंत है। यद्यपि छह महीने आठ समय में संसारी जीव 608 मोक्ष को प्राप्त करते हैं। हर छह महीने आठ समय में 608 संसारी जीव मुक्ति को प्राप्त करते हैं। तो कोई ये प्रश्न करता है कि क्या ऐसा कोई दिन आएगा कि जिस दिन सारे संसारी जीवों का अभाव हो जाएगा और ये संसार सारे मुक्त जीवों से भरा जाएगा, माने इस संसार के अंदर कोई जीव रहे ही नहीं, सारे जीव मुक्त हो जाएँगे, क्या ऐसा कोई दिन आएगा? तो उसका उत्तर है कि नहीं, ऐसा कोई दिन नहीं आएगा जब सारे संसारी मुक्त हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि संसारी जीवों की संख्या अक्षय अनंत है। इस संसार में भले ही छह महीने आठ समय में 608 जीव मोक्ष जा रहे हों, तो भी जो संसारी जीवों की संख्या है वो अक्षय अनंत जीव है। और वे अक्षय अनंत जीव कहाँ पाए जाते हैं? तो वे अक्षय अनंत जीव सूक्ष्म जीव हैं, वे निगोद में हैं, जहां एक एक शरीर में अक्षय अनंत जीव पाए जाते हैं। जैन दर्शन के अनुसार एक निगोद शरीर में इतने जीव हैं कि उसका अनंतवा भाग भी तीन काल में कभी मुक्ति को प्राप्त नहीं करेगा, यहां तक कि तीन काल में निगोद से बाहर भी नहीं निकलेगा। माने एक एक शरीर में अक्षय अनंत जीव राशि भरी पड़ी है और उसका अनंतवा भाग भी वहां से बाहर नहीं निकलने वाला, और अनंतवा भाग बाहर निकलकर अनंतवा भाग ही मोक्ष को प्राप्त करेगा। इसलिए जीव राशि अक्षय अनंत है। कई लोगों को प्रश्न होता है कि अनंत क्या होता है, इसका अनंत का तो कहीं ना कहीं अंत आना चाहिए। मैं उन लोगों से एक प्रश्न पूछता हूं कि ये जो तीन, ये जो काल है हमारा, क्या ऐसा कोई दिन होगा कि जो लास्ट संडे होगा?
आज हमारे, आज संडे का दिन चल रहा है, क्या ऐसा कोई संडे होगा जो लास्ट संडे कहलाएगा, इसके बाद ये संडे नहीं आएगा कि भैया आज आखिरी संडे, अब संडे मना लो, अब कभी संडे आने वाला नहीं है, अथवा आप कभी मंडे आने वाला नहीं है। क्या काल का अंत हो सकता है? क्या आखिरी संडे आएगा? क्या आखिरी मंडे आएगा? क्या काल का अंत हो जाएगा? जिस प्रकार काल का अंत नहीं हो सकता, उसी प्रकार जीव राशि का अंत नहीं है। हमारे यहाँ कुछ राशियां अक्षय अनंत मानी गई है। जैसे आकाश, मैंने आपसे कहा था, आकाश पूरे लोक में सर्वत्र व्याप्त है। दशों दिशाओं में आप कहीं चले जाइए, क्षेत्र का अंत नहीं है। ऐसे ही काल का अंत नहीं है, उसी प्रकार जीव राशि का अंत नहीं है, पुद्गल का अंत नहीं है, माने इन द्रव्यों का कहीं कोई अंत नहीं है। ये सारी राशियां अक्षय अनंत मानी गई है। तो इस प्रकार से जो त्रस नाड़ी है, इसमें तो त्रस जीव है, और त्रस नाड़ी के, त्रस जीवों के अलावा स्थावर जीवों से ये पूरा लोक ठसा ठस भरा है। हम जिस कमरे में बैठे हैं उस कमरे में भी अनंत निगोदियां हैं, अर्थात अनंत वनस्पति कायिक है, असंख्यात पृथ्वी कायिक, जल कायिक, अग्नि कायिक, वायु कायिक है। लोग पूछ सकते हैं कि वो हमें दिखते क्यों नहीं है? भैया वो सूक्ष्म है, सूक्ष्म जीव आंखों से दिखाई नहीं देते। अरे सूक्ष्म तो छोड़ो, जो बादल भी होते हैं जिनकी अवगाहना माने शरीर जिनका छोटा होता है, वे जीव भी हमें आंखों से एकदम दिखाई नहीं देते। जल के अंदर असंख्यात त्रस जीव होते हैं जो बादल हैं, लेकिन क्या हमें वो आंखों से दिखाई देते? नहीं दिखाई देते। इस प्रकार जब हमें बादल जीव भी आंखों से नहीं दिखते तो सूक्ष्म जीवों की तो बात ही क्या है। तो ये सूक्ष्म जीव पूरे लोक में भरे हैं और त्रस नाड़ी में केवल त्रस जीव भरे हैं। त्रस नाड़ी कहाँ है? तो मैं आपको एक चित्र दिखाता हूं जिससे आपको थोड़ा त्रस नाड़ी का बोध होगा कि त्रस नाड़ी कहाँ है। ये लोक के ठीक मध्य में है। यदि इस पूरे लोक के अंदर हम देखें तो जो सात राजू की इसकी जो गहराई है, सात राजू की जो गहराई है, उस सात राजू की गहराई के अंदर तीन राजू अंदर जाने पर और तीन राजू पीछे से, माने तीन तीन राजू जब हम दोनों तरफ से जाएंगे तो बीच में जो एक राजू का क्षेत्र है वहां यह त्रस नाड़ी है। ये त्रस नाड़ी एक राजू चौड़ी और एक राजू मोटी है और चौदह राजू ऊंची है। चौदह राजू ऊंची, एक राजू चौड़ी और एक राजू मोटी, इस प्रकार से ये चौदह घन राजू की ये त्रस नाड़ी है और इसी त्रस नाड़ी के अंदर सारे त्रस जीव पाए जाते हैं। इसकी स्थिति लोक के बिल्कुल मध्य में है। कुछ कम चौदह तेरह राजू इसलिए कही है क्योंकि नीचे जो सातवें नरक के नीचे, अभी हम नरक बताएंगे, सातवें नरक के हिस्से नीचे जो एक राजू है वहां भी त्रस जीव नहीं रहते हैं, केवल स्थावर जीव रहते हैं। इसलिए यदि एग्जैक्ट टर्म में बात करें तो ये त्रस नाड़ी चौदह राजू भी ना होकर कुछ कम तेरह राजू है। कुछ कम इसलिए कहा, ऊपर जो सिद्ध लोक है, जो सर्वार्थ सिद्धि के ऊपर का जो क्षेत्र है, वो भी त्रस नाड़ी में नहीं आता क्योंकि वहां भी त्रस जीव नहीं पाए जाते हैं। इस प्रकार से उसको भी हम कम करेंगे और इसकी ऊंचाई कुछ कम तेरह राजू हुई। लंबाई जो है इसकी, वो लंबाई एक राजू है, चौड़ाई भी एक राजू है और इस प्रकार इसका घनफल लगभग तेरह घन राजू है। इसका आकार यदि हम देखें तो वो ट्यूबलाइट के समान है। जैसे ट्यूबलाइट का खोखा होता है, ट्यूबलाइट जिस खोखे में रखते हैं तो वो खोखा चौड़ाई और मोटाई में समान होता है और लंबाई में अच्छा लंबा होता है। तो इसी प्रकार यह त्रस नाड़ी लंबाई में तो तेरह राजू प्रमाण है, अथवा और ज़्यादा कहें अपन यदि पूरी चौदह ले लें तो चौदह राजू इसकी लंबाई है और एक राजू बाय एक राजू इसकी चौड़ाई है। कौन रहते हैं इसमें? इनमें कौन जीव पाए जाते हैं? तो सीधी सी बात है, त्रस जीव त्रस नाड़ी में ही रहते हैं, त्रस जीव त्रस नाड़ी के बाहर नहीं मिलते हैं। स्वर्ग में कौन रहते हैं? कितने इंद्रिय जीव स्वर्ग में हैं? मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछूँगा, यदि आप कमेंट में देंगे उसका आंसर तो मुझे बड़ी प्रसन्नता होगी। स्वर्ग में जो जीव रहते हैं उनके कितनी इंद्रियाँ हैं? नारकी जीवों के कितनी इंद्रियाँ हैं? मनुष्यों के कितनी इंद्रिय हैं? तिर्यंचों के कितने इंद्रिय हैं? अर्थात ये चारों गतियों के मनुष्यों के मनुष्य, नारकी और देवों की यदि हम बात करें चार गति में से, तो मनुष्य, नारकी और देवों के कितनी इंद्रियाँ हैं? पाँच इंद्रियाँ हैं, पाँच। अर्थात ये त्रस हैं। तो ये पाँच इंद्रिय जीव कहाँ रहते हैं? ये ये सब त्रस नाड़ी में रहते हैं। कहाँ रहते हैं सब? सब त्रस नाड़ी में है। माने स्वर्ग लोक कहाँ है? त्रस नाड़ी में। नरक कहाँ है? त्रस नाड़ी में। मनुष्यों का निवास कहाँ है? त्रस नाड़ी में। पंचेंद्रिय तिर्यंच कहाँ है? त्रस नाड़ी में। सिद्धशिला कहाँ है? त्रस नाड़ी में। द्वीप समुद्र कहाँ है? नाड़ी में। जहाँ जहाँ तक मनुष्य लोक का अस्तित्व है सब त्रस नाड़ी में। पंचमेरु जो हमारे यहाँ रचना है, नंदीश्वर, कनक रुचक गिरी, कुंडलगिरी, जितने पर्वत है, जितने भी रचनाएँ हैं, सब त्रस नाड़ी में है। त्रस नाड़ी के बाहर न स्वर्ग है, न नरक है, न मोक्ष है, न मनुष्य है, न पंचेंद्रिय तिर्यंच है, न दो इंद्रिय से चार इंद्रिय तक के तिर्यंच है। अर्थात ये सारी रचनाएँ केवल और केवल त्रस नाड़ी में ही है। स्थावर जीव तो त्रस नाड़ी में भी है और बाहर भी है, लेकिन त्रस जीव केवल त्रस नाड़ी में, विकलेंद्रिय जीव भी त्रस नाड़ी में। अब हम आगे देखते हैं कि त्रस नाड़ी के बाहर अलावा इस लोक में और क्या है।
इस लोक के अंदर नीचे अधोलोक है। अधोलोक का आकार किसके समान है, कोई बता सकता है? इस तीन लोक के आकार को हम दूसरे प्रकार से भी कह सकते हैं कि तीन लोक डेढ़ मृदंग के आकार का है। आधे का जो नीचे का हिस्सा है, नीचे का जो आधा मतलब जहाँ अधोलोक है, वो आधे मृदंग के आकार का है। और जो हमारा ऊर्ध्वलोक है, वो एक मृदंग के आकार का है। अर्थात ये पूरा लोक डेढ़ मृदंग के आकार का भी कहा जा सकता है, जिसमें ऊर्ध्वलोक एक मृदंग के आकार का है, अधोलोक आधे मृदंग का आकार का है। इस अधोलोक की लंबाई, चौड़ाई, गहराई कितनी है, ये हम देखते हैं। अधोलोक की स्थिति कहाँ है? जो सुमेरु पर्वत है, उसको लोक का मध्य भाग स्वीकार किया है। अर्थात ये सुमेरु पर्वत इस पूरे विश्व का मध्य है। पूरे विश्व के मध्य में, अर्थात अलोकाकाश के मध्य में लोकाकाश है, लोकाकाश के मध्य में मध्यलोक है और मध्यलोक के मध्य में जम्बूद्वीप है, जम्बूद्वीप के मध्य में सुदर्शन मेरु है और सुदर्शन मेरु की जो जड़ है, वो जो जड़ है वो पूरे विश्व का मध्य है, पूरे तीन लोक का, पूरे लोकाकाश का, पूरे अलोकाकाश का भी यदि कोई मध्य स्थान है तो वे सुमेरु पर्वत की जड़ है। वो जड़ आठ प्रदेशी मानी गई। तीन डायमेंशनल जो स्थान है, तीन डायमेंशन के लिए हमें आठ प्रदेश चाहिए। एक प्रदेश से एक बिंदु बनता है, दो प्रदेश होंगे तो एक लाइन खिंचाएगी, चार प्रदेश होंगे तो हमारा एक स्क्वायर बनेगा, और चार के ऊपर यदि हम फिर चार प्रदेश कहेंगे तो वो हमारा थ्री डायमेंशनल एक एरिया बनेगा। तो वो जो चार के ऊपर जो चार प्रदेश हैं, वो आठ प्रदेशी जो स्थान है वो लोक का बिल्कुल मध्य है, और वो सुमेरु पर्वत की जड़ के वहां जहां सुमेरु पर्वत की जड़ है, मतलब जहां से सुमेरु पर्वत चालू होता है, वहां लोक का बिल्कुल मध्य स्थान है। और उसके नीचे मृदंग का मतलब है ढोलक। रूपाली जी जैन का प्रश्न है मृदंग क्या है? तो मृदंग एक ढोलक के आकार का होता है, जैसे ढोलक बीच में चौड़ा, मृदंग बल्कि ढोलक भी नहीं, मृदंग कहें और स्पेसिफिकली, तो जैसे ढोलक बीच में चौड़ा होता है और ऊपर नीचे पतला होता है, ठीक उसी प्रकार ये जो लोक है, ये अधोलोक, अधोलोक नीचे और सॉरी ऊर्ध्वलोक, ऊर्ध्वलोक नीचे और ऊपर पतला है और मध्य में चौड़ा है। इसकी ऊंचाई कितनी है अधोलोक की? तो अधोलोक पूरे सात राजू मिले हैं, ऊर्ध्वलोक को पूरे सात राजू नहीं मिले, क्योंकि ऊर्ध्वलोक में मध्यलोक भी है, मध्यलोक की ऊंचाई भी शामिल है। मतलब सात चौदह राजू पूरा लोक है ये ऊंचा, और चौदह राजू में से सात राजू केवल अधोलोक का है, बचे सात राजू, तो बचे हुए सात राजू में से एक लाख योजन मध्यलोक की ऊंचाई है और एक लाख योजन कम सात राजू ऊर्ध्वलोक की ऊंचाई है।
अधोलोक की मोटाई कितनी है? वो ऊपर एक मॉडल है ना, मॉडल। अधोलोक की मोटाई कितनी है? तो उस मोटाई को, मोटाई हम देखेंगे कि अधोलोक की मोटाई वो सात राजू है, गहराई अंदर में। जैसे हम किसी मकान को देखते हैं तो मकान की हमको सामने ऊंचाई दिखती है, सामने चौड़ाई दिखती है, लेकिन अंदर जो कितना गहरा है ये हमें दिखाई नहीं देता। जब हम मकान के अंदर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि बाहर से तो इतना सा चौड़ा दिख रहा था, लेकिन अंदर तो बहुत इसकी डेप्थ है। तो ठीक इसी प्रकार इस लोक की भी डेप्थ है। तो वो जो अधोलोक के अंदर जो पूरे तीन लोक में लोक की डेप्थ सात राजू है। अधोलोक में भी सात राजू गहराई है, ऊर्ध्वलोक में भी सात राजू है, मध्य लोक में भी सात राजू गहराई है। तो अधोलोक के अंदर जहाँ सात राजू तो उसकी गहराई है और चौड़ाई अधोलोक की वेरी करती है। जो नीचे ही नीचे जो चौड़ाई है अधोलोक के अंदर सबसे नीचे, वहां तो उसकी चौड़ाई है सात राजू और ऊपर घटती घटती मध्य आते एक राजू उसकी चौड़ाई रह जाती है। इस प्रकार लोक अधोलोक की औसत चौड़ाई चार राजू है। कैसे? सात राजू नीचे, घटती घटती मध्य लोक में एक राजू, तो सात और एक का जोड़ करेंगे तो वो आठ, और हम उसको आधे से भाग देंगे क्योंकि हमें औसत निकालना है। तो औसत चौड़ाई हमारी निकली चार राजू। तो अधोलोक की एवरेज चौड़ाई, औसत चौड़ाई है चार राजू, ऊंचाई है सात राजू और गहराई है सात राजू। अब आप में से कौन बता सकता है कि अधोलोक का वॉल्यूम कितना है? मैं एक मिनट इंतजार करूंगा क्योंकि आपके कमेंट आने में थोड़ा सा समय लगता है, तो मैं एक मिनट इंतजार करूंगा, तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। आपको मुझे बताना है कि अधोलोक की घनफल कितना है। मैं एक बार फिर बोलता हूं, अधोलोक की ऊंचाई सात राजू, गहराई भी सात राजू और औसत चौड़ाई अधोलोक की चार राजू। इस प्रकार से आपको करके निकालना है कि अधोलोक की घनफल कितनी। आप लोगों के सामने ये तीन लोक का हमारा एक नक्शा भी है, आप इसको देखेंगे तो ये हमें अभी अभी मैं आपको अधोलोक दिखा रहा हूं, दिख रहा हो यदि आपको, ये अधोलोक है जिसमें सात पृथ्वियां हैं। ये पूरे लोक का नक्शा, ये इसकी गहराई है, ये इसकी पूरी, और ये इस तरह से ये थ्री डायमेंशनल देखें तो इस तरह का। और ये बीचों बीच में आपको जो येलो दिख रही है ये इसकी त्रस नाड़ी है, ये, ये त्रस नाड़ी है जो येलो आकार में बीच में हमने बनाई है वो नाड़ी है। बहुत बढ़िया, अंकित जैन जी का जवाब आया है, अंकित जैन और अनुराग जी जैन का जवाब आया है कि एक सौ छियानवे घन राजू, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो तीन सौ तिरयालीस में से एक सौ छियानवे घन राजू किसका है? अधोलोक का। अब कुल कितना बचा है एरिया, अब क्षेत्र कितना बचा है?
तीन सौ तिरयालीस में से अब बचा हुआ क्षेत्र कितना है? तीन सौ तिरयालीस में से यदि हम एक सौ छियानवे घटा देंगे तो अब बचा हुआ क्षेत्रफल कितना निकलेगा? ये मेरा प्रश्न है। ठीक है, हम आगे चलते हैं। इस तीन अधोलोक का घनफल एक सौ छियानवे घनराजू है और इसमें इसका आकार जो है, वो इसका आकार आधे समान है, जैसा कि मैंने पहले कहा। और इसमें सात पृथ्वियाँ हैं। इस अधोलोक में सात पृथ्वी अंशुल जी झांझरी जी का जवाब आ गया, इकतालीस घन राजू अभी बचा है, एक सौ वन फोर्टी सेवन, क्योंकि इकतालीस घन राजू अभी बचा है जो अभी हमें उर्दू लोक और मध्य लोक में मिले। एक सौ छियालीस नहीं, एक सौ seven into seven into four, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं हम, इसमें कौन कौन रहते हैं? इस अधोलोक में किन का निवास है? तो इस अधोलोक में सारे नारकी जीव रहते हैं। चार प्रकार के जो देव हैं, भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिषी, वैमानिक, तो उनमें से भवनवासी और व्यंतर देवों का निवास स्थान भी इस अधोलोक में ही है। और जैसा कि मैंने पहले कहा था कि एकेंद्रीय जीव सर्वत्र है, पूरे लोक में आप कहीं भी चले जाइए, ये लोक सर्वत्र एकेंद्रीय जीवों से भरा हुआ है। तो इस अधोलोक में एकेंद्रीय जीव भी पाए जाते हैं और नारकी और भवनवासी और व्यंतर, इन दो प्रकार भवनवासी और व्यंतर और नारकी जीवों का निवास स्थान भी इसी अधोलोक में है। आप प्रश्न और भी अनेक जीव है, और कौन कौन बचे देव नारकियों के अलावा? भवनवासी व्यंतर देव हो गए, नारकी हो गए, अभी दो गति और बच गई। कौन कौन सी दो गति? मनुष्य गति और तिर्यंच गति में एकेंद्री को छोड़कर दो इंद्रिय के पंचेंद्रीय जीव। तो ये जीव कहाँ रहते हैं? मनुष्य कहाँ रहते हैं? एक दो इंद्रिय से लेके पंचेंद्रिय तक के जीव कहाँ रहते हैं? साथ ही <coughs> ज्योतिषी देव कहाँ रहते हैं? वैमानिक देव कहाँ रहते हैं? तो ये सब इनकी चर्चा हम आगे करेंगे। ज्योतिषी, वैमानिक देव कहाँ रहते हैं, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। दो इंद्रिय से पंचेंद्रिय तक के तिर्यंच कहाँ रहते हैं, ये भी हम आगे बात करेंगे। मनुष्य कहाँ रहते हैं, ये भी हम आगे बात करेंगे। अभी तो ये बताया जा रहा है कि अधोलोक में कौन रहते हैं, तो नारकी केवल अधोलोक में पाए जाते हैं, नारवास अधोलोक के अलावा कहीं नहीं है। भवनवासी और व्यंतर वो भी अधोलोक में रहते हैं। अब ये जो अधोलोक है, इसका एक नक्शा हम देखते हैं कैसा है अधोलोक।
जैसा कि आपको ये दिखाई दे रहा है, मैं इससे दिखाता हूँ क्योंकि ये जो अधो इस अधोलोक में आपको ये सात पृथ्वियाँ दिखाई दे रही होगी। ये अधोलोक है। ये पहली पृथ्वी, ये सॉरी, यहाँ से चलें यदि हम पहली पृथ्वी, दूसरी पृथ्वी, तीसरी पृथ्वी, चौथी पृथ्वी, पांचवी पृथ्वी, छठी पृथ्वी और ये सातवीं पृथ्वी, सात पृथ्वियाँ यहाँ। और ये सात पृथ्वियाँ जो है ये तो पूरी चौड़ी है, अर्थात यदि यहाँ हम देखें तो लगभग छह राजू चौड़ी है। इस लोक के तल से एक राजू ऊपर जाने पर सातवीं पृथ्वी है, फिर एक राजू ऊपर जाने पर छठी पृथ्वी है, फिर एक राजू ऊपर जाने पर पांचवी है, फिर एक राजू ऊपर जाने पर चौथी है, एक राजू ऊपर जाने पर तीसरी है, एक राजू ऊपर जाने पर दूसरी पृथ्वी है और एक राजू ऊपर जाने पर पहली पृथ्वी है। ये सबसे पहली पृथ्वी हमारी। ये पहली पृथ्वी बहुत चौड़ी है, दिख रही है आपको? चौड़ी। इसके तीन भाग हैं। इस पृथ्वी के तीन भाग है, जिसमें सबसे नीचे का भाग कहलाता है अव्यबहुल भाग, मध्य का भाग कहलाता है खर भाग, सॉरी पंक भाग, और ऊपर ही ऊपर का भाग कहलाता है खर भाग। फिर से बोलता हूं मैं, खर भाग, पंक भाग और अव्यबहुल भाग, ऐसे तीन भाग है इस पहली पृथ्वी के। दूसरी से लेकर सातवीं पृथ्वी जो है उनके कोई भाग नहीं है। वे जो नीचे की छह पृथ्वियां हैं, मतलब दूसरे से लेकर सातवें नरक तक की जो पृथ्वियां हैं, उन दूसरे से सातवें नरक तक की पृथ्वियों के मध्य में नारकी रहते हैं। पृथ्वियों के मध्य में पृथ्वियां जो है वो ऐसी है जैसे कि समझ लीजिए हमारा ये जो मकान है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है, तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में ऊपर और नीचे जमीन होती है और बीच का स्थान पोला होता है। ठीक नारकियों के बिल भी ऐसे पोले होते हैं, बीच में ऊपर और नीचे जमीन होती है और बीच का स्थान पोला होता है। उस पोले स्थान पे नारकी रहते हैं। नीचे ही नीचे जो सातवीं पृथ्वी है, उस सातवीं पृथ्वी के अंदर जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, नीचे ही नीचे जो सातवीं पृथ्वी है, इनलार्ज करना उसको, हाँ बहुत बढ़िया। नीचे ही नीचे की जो सातवीं पृथ्वी है उसकी मोटाई आठ हजार योजन की है। उस आठ हजार योजन के बीच में नारकी रहते हैं। उसके ऊपर फिर सोलह हजार योजन की है पृथ्वी, फिर उसके ऊपर बीस, फिर चौबीस, फिर अट्ठाईस, फिर बत्तीस, ऐसे उसकी चौड़ाई जो है वो बढ़ती जाती है। और उसमें एक एक हजार योजन ऊपर का पृथ्वी छोड़ दें तो बीच का जो स्थान है उस बीच के स्थान में नारकी रहते हैं। अर्थात जैसे यदि पृथ्वी सोलह हजार योजन मोटी है तो एक हजार योजन ऊपर का और एक हजार योजन नीचे का जोड़ दिया जाए तो बाकी जो चौदह हजार योजन है वो चौदह हजार योजन बीच के अंदर नारकी रहते हैं।
दिलीप जी मेहता जी का प्रश्न है, पृथ्वी as we know in the modern geography are we living in one. ये जो पृथ्वियां हैं, जो नरक की मैं पृथ्वियां कह रहा हूं, ये नरक की पृथ्वियां हमारी जो नॉन पृथ्वी है जिस पे अभी हम रह रहे हैं उससे ये अलग है। हम जिस पृथ्वी पर रहते हैं इस पृथ्वी से एक लाख योजन नीचे जाने पर, एक लाख योजन अर्थात चालीस करोड़ मील नीचे जाने पर नरक की पृथ्वी प्रारंभ होती है। माने नरक हमारे यहां से चालीस करोड़ मील नीचे है और फिर उसके भी नीचे एक राजू नीचे दूसरी है और उससे भी एक राजू नीचे तीसरी पृथ्वी है, उससे एक राजू नीचे चौथी पृथ्वी है, उससे एक राजू नीचे पांचवी पृथ्वी है, एक राजू नीचे छठी है और एक राजू नीचे सातवीं पृथ्वी है। और सातवीं पृथ्वी के नीचे एक राजू का जो हिस्सा है वो बिल्कुल खाली है, मतलब वहां पर त्रसजीव नहीं है, वहां केवल स्थावर जीव पाए जाते हैं।
नहीं चल रहा
ये पृथ्वी, ये बत्तीस हजार योजन की मोटी पृथ्वी दिखाई जैसे आपको यहाँ पर, इसके ऊपर, इसके ऊपर जो है एक लाख अस्सी हजार योजन की पृथ्वी, जिसमें तीन भाग है, वो एक सेकंड आपको दिखाते हैं हम। तो
ये क्या अंदर ही नहीं हो रहा।
इससे कर लूंगा कंट्रोल माइनस। इस प्रकार से ये जो मध्य का हिस्सा है, इस मध्य के हिस्से के वहां, ये जो मध्य का हिस्सा है आपको जैसा दिख रहा है यहाँ पे, इस मध्य के हिस्से में एक राजू चौड़ाई है और नीचे तीन जो हिस्से हैं इसके, एक राजू चौड़ाई और एक लाख अस्सी हजार योजन मोटा। तो एक लाख अस्सी हजार योजन में सोलह हजार योजन की जो पृथ्वी है उसमें भवनवासी, उसमें भवनवासी और नीचे उसके भवन मतलब प्रथम जो खर, खर भाग है जो कि सोलह हजार है, उसमें भवनवासी और व्यंतरों के निवास है। जो बीच का पंख भाग है उसमें भी भवनवासी और व्यंतरों के निवास है। और नीचे ही नीचे का जो अस्सी हजार योजन का जो पृथ्वी है उसमें नारकियों के निवास है। इस प्रकार नीचे अस्सी हजार योजन की जो पृथ्वी है पहली पृथ्वी के नीचे, वहां नारकियों के निवास है और एक लाख योजन में भवनवासी और व्यंतरों के निवास है।
नीचे जो सात पृथ्वियां, छह पृथ्वियां नीचे, वहां केवल और केवल नारकी बसते हैं और कोई नहीं बसते हैं। इन नारकियों का हमने शास्त्रों में पढ़ी है कि नरक में किस किस प्रकार के दुख है। अभी हमें एक जने का प्रश्न आया, यहाँ भवनवासी कौन है? तो भवनवासी भवनों में जो रहते हैं उन्हें हम भवनवासी कहते हैं। जो देव हैं, भवनवासी एक प्रकार के देव हैं जो कि भवनों में रहते हैं, और ये भवन इस अधोलोक में है। जिस पृथ्वी पे हम रहते हैं उस पृथ्वी के नीचे सोलह हजार योजन के अंदर भवनवास के भवन है। उसी प्रकार और उसके नीचे चौरासी हजार योजन क्षेत्र में भी भवनवासियों के और व्यंतरों के भवन हैं। जैसा कि मैंने पूर्व में बताया था, एक योजन यानी चार हजार मील है। एक बार पुनः मैं बताता हूं, एक योजन अर्थात चार हजार मील। इस, इस यूनिट को, इस मेजरमेंट को आप याद रखिए, क्योंकि ये हमें योजन हमें बार-बार काम आएगा। जिनवाणी में जितनी भी रचनाएं समझाई हैं, जितनी भी रचनाओं का प्रमाण दिया है, वो सब योजन के प्रमाण से दिया है, इसलिए मैं योजन में बोल रहा हूं, आप उसको माइल में, किलोमीटर में चेंजेस कर लीजिए। अब ये जो नारकी है, नारकियों के दुखों का वर्णन जिनवाणी में बहुत दिया है कि ये अधोलोक में नारकी रहते हैं, भूख प्यास सहते हैं, गर्मी सर्दी सहते हैं। इतनी भूख लग तीन लोक का अनाज भी खा जाएं तो भी उन्हें खाने के लिए, तीन लोक का अनाज खा जाए तो भी भूख ना मिटे, लेकिन खाने के लिए उन्हें अन्न का एक दाना भी नसीब नहीं होता। प्यास इतनी लगती है कि तीन लोक का पानी भी पी जाए तो भी प्यास न बुझे, लेकिन उन्हें पानी पीने के लिए एक बूंद भी नसीब नहीं होती। ठीक उसी वहां सेमल वृक्ष है जिसके नीचे कोई शांति से बैठता है तो उसको उसके वृक्ष के पत्ते उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। वैतरणी नदी है जो खून पीप मवाद से भरी हुई है और उसके अंदर नारकी जीव शांति की आशा से उसमें छलांग लगाते हैं, लेकिन उसका जल गंदी गंदी धातुओं से, खून पीप मवाद से भरा होता है और उसका शरीर, उसका जो जल है वो क्षार के समान होता है जो उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है, अर्थात उनके शरीर को जला देता है। जैसे किसी के शरीर की चमड़ी छील दी जाए और उसके ऊपर नमक भर दिया जाए, ठीक उसी प्रकार उस नदी का जो जल है वो जैसे एसिड के रूप में उनके शरीर के ऊपर वर्षा करता है। इस प्रकार की भयंकर पीड़ा है। के ऊपर अनेक मूवी भी बनी हुई है कि नरक के अंदर किस किस प्रकार के दुख है। वो मूवी भी आप देख सकते हैं, नरक मूवी है जो बहुत अच्छी मूवी है, दो हिस्से में बनी है, नरक मूवी पार्ट वन और पार्ट टू। यदि आप उसको यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो वो मूवी आपको देखने को मिल सकती है। उसमें नरक के सारे दुखों का वर्णन है। और भी नरक के, नरक का बहुत वर्णन शास्त्रों में दिया है। नरक में जो जीव उत्पन्न होते हैं वो औंधे मुख उत्पन्न होते हैं, अर्थात उनका जो माथा होता है वो नीचे की तरफ होता है और टांग जो होती है वो उनकी ऊपर होती है।
और जन्मते ही वे जो है नारकी, वे जन्मते ही घोर दुख भोगते हैं, सारे नारकी उनके ऊपर टूट पड़ते हैं। जैसे कोई कुत्ता होता है, किसी गली में घुस जाए तो बाकी सारे नारकी उसके ऊपर, बाकी सारे कुत्ते जैसे उसके ऊपर टूट पड़ते हैं, ठीक उसी प्रकार एक नारकी को देखकर दूसरे सारे नारकी उसके ऊपर टूट पड़ते हैं। दूसरा जो पृथ्वी का स्पर्श होता है नरक की, वो बहुत ही तीक्ष्ण होता है। हज़ारों बिच्छू मानो एक साथ डंक मार रहे हो, इस प्रकार की भूमि का वहाँ स्पर्श होता है। और वहाँ पर अनेक प्रकार की यंत्रणाएँ नारकी एक दूसरे को देते हैं, आपस में निरंतर मार काट मची रहती है, निरंतर लड़ते भिड़ते रहते हैं। नारकी एक दूसरे को गरम गरम तेल में पकाते हैं गरम गरम तेल के अंदर डाल के उनको, मानो उनको, उनका जो है उनको कढ़ाई के अंदर उबालते हैं, उनको आरी से काटते हैं, उनको गरम गरम लोहे की पुतलियों से स्पर्श कराते हैं, और भी अनेक प्रकार के जो भीषण दुख है वो नरक में जीव पाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि नरक में जीव जाता क्यों है, नरक में जाने का कारण क्या है? तो नरक में जो जाने के कारण दिए शास्त्र में वो अनेक दिए हैं, उसमें मुख्य है बहु आरंभ और बहु परिग्रह, अर्थात बहुत आरंभ। बहुत आरंभ माने निरंतर धनादि की प्राप्ति के लिए उपायों में लगे रहना, धन कमाने के उपायों में निरंतर लगे रहना, वो है बहु आरंभ। और बहु परिग्रह माने मेरे खूब धन की प्राप्ति हो जाए, तीन लोक का धन संपत्ति मेरे पास आ जाए, ऐसा जो भाव है वो भाव बहुत परिग्रह है। सारी दुनिया की संपत्ति मेरे पास आ जाए, मैं दुनिया का सबसे धनी व्यक्ति बन जाऊँ और दुनिया में अनेक लोग भले तकलीफ पाए तो पाए, सारे रिसोर्स, सारी पृथ्वी मेरे अधीन हो, सारा कपड़े मेरे पास आ जाए, सारा अन्न मेरे पास आ जाए, इस प्रकार की जो बहुत आरंभ और परिग्रह की लालसा है वो नरक आयु के आश्रय का कारण है। यहाँ कुछ प्रश्न आए, अपन उस प्रश्न को करते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। व्यंतर एंड वान्य व्यंतर देवों में क्या डिफरेंस है? विनीत जी का प्रश्न है, व्यंतर और वाण व्यंतर देवों में क्या अंतर है? तो व्यंतरों का ही दूसरा नाम वाण, वाण को ही हम व्यंतर कहते हैं। व्यंतर और वाण व्यंतर में कोई अंतर नहीं है, वाण व्यंतर ही व्यंतर जाति के देव कहे जाते हैं। और ये जो भवनवासी और व्यंतर है, ये देव हैं। ये जो प्रश्न आपने किया है कि भवनवासी और व्यंतर कौन है, तो भवनवासी और व्यंतर देव है। इसके अलावा ये आपको पीछे नरक का चित्र दिखाई दे रहा है, ये नारकी इनको यहाँ पर कढ़ाई में जला रहे हैं, और देखिए आप, कढ़ाई में जला रहे हैं। ये नारकी जो है जन्मते समय, यदि आप यहाँ देखेंगे तो ये ऊपर से नीचे, अर्थात ये इनका माथा तो है ऊपर और इनका माथा नीचे है और पैर जो है वो ऊपर है तो औंधे मुख गिरते हैं और पृथ्वी पे गिरते ही इनके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, नारकियों के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। तो आप सोचते होंगे वो मर जाएँगे, लेकिन नारकियों की असमय में मृत्यु नहीं होती, उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, पुनः पारे की भांति उनका शरीर फिर से मिल जाता है और फिर से वो दुख भोगने के लिए तैयार हो जाते हैं। क्या सात नारकी के अलग अलग दुख है, ऐसा प्रश्न है आकाश जी शाह का। तो इसका उत्तर यह है कि सातों नारकी जो है अलग अलग दुख है, क्योंकि सातों नारकियों की भीषणता भयंकर भयंकर है। प्रथम नरक से द्वितीय नरक के नारकियों के दुख ज्यादा है, द्वितीय से तीसरी के दुख ज्यादा है, तीसरी से चौथी के। इस प्रकार उत्तरोत्तर जैसे जैसे हम नीचे जाएँगे वैसे वैसे नारकियों के दुख बढ़ते जाएँगे, आयु भी नारकियों की बढ़ती जाएगी। इसके अलावा नरक के जो शरीर की ऊंचाई है वो भी बढ़ती जाएगी, ठंडी गर्मी का दुख भी बढ़ता जाएगा, और हमें इनकी जो कषाय है, कषाय भी नीचे नीचे नरक की अधिक है। जैसे कि ऊपर के तीन नरकों में यदि कापोतलेश्या है, मतलब थोड़ी कम दर्जे की अशुभ कषाय, कम दर्जे की कषाय है, तो चौथे और पांचवें नरक में और ज्यादा तीव्र कषाय, और छठे सातवें नरक में अत्यंत तीव्र कषाय। माने इतनी तीव्र कषाय उनको कि उनको दूसरे नारकी को देखते ही अंदर में क्रोध उत्पन्न होता है, भयंकर गुस्सा आता है। यदि नारकी अपने कषाय को भी दूर कर दे तो बहुत सारा दुख दूर हो जाए, लेकिन नारकी अपनी कषायों को दूर करने के लिए समर्थ नहीं होते। और नारकी जो मुख्य रूप से जो दुख है वो वास्तव में उनका कषाय का है, वो क्षेत्रजन्य जो दुख है वो दुख बहुत कम हो जाए यदि वे परस्पर में प्रेम से रहने लग जाए। लेकिन नारकियों के कषाय इतनी होती है कि परस्पर में प्रेम से नहीं रहते। ज्ञान राव का, का प्रश्न है कि क्या मोक्ष प्राप्ति के लिए तीन लोक का जानना जरूरी है? बिल्कुल जरूरी है। जब तक हम ये नहीं समझेंगे कि स्वर्ग कहाँ है, मोक्ष कहाँ है, तब तक हमारा श्रद्धान है वो उतना दृढ़ नहीं होगा। जो हम सामान्य रूप से स्वर्ग नरक जानते हैं कि हाँ भैया कोई स्वर्ग है और नरक है, वही जब हम विशेष रूप से जानते हैं, जब हम पूरा मैप से जानते हैं, तो हमारा श्रद्धान दृढ़ होता है। अमेरिका आप सबने मैप पे देखा है तो उसका श्रद्धान ज्यादा है, और जिन्होंने मैप पे नहीं देखा है उनका वैसा श्रद्धान नहीं। आँखों से देखने पर, वस्तु को चित्र आदि के देखने पर जो उसकी जो विशेष जानकारी होती है वो भगवान को दृढ़ बनाने में कारण है। दूसरी बात यह है कि हमें लोक रचनाओं को देखकर राग द्वेष उत्पन्न होते हैं। आज यदि हम अमेरिका को जानते हैं, रशिया को जानते हैं, पाकिस्तान को जानते हैं, तो हमें राग द्वेष की उत्पत्ति होती है। हमें कुछ देश से शत्रुता का भाव होता है, कोई देश हमें मित्रता, मित्र लगते हैं, तो वो लोक की रचनाओं से तो कषाय उत्पन्न होती है, राग द्वेष होते हैं। लेकिन ये स्वर्ग नरक में राग द्वेष नहीं होते। आप कहोगे कि स्वर्ग से राग हो जाएगा, नरक से द्वेष हो जाएगा, तो बहुत अच्छा है। यदि नरक से द्वेष होगा तो नरक जाने के काम छोड़ेंगे, यदि स्वर्ग से राग होगा तो स्वर्ग जाने के काम करेंगे। दिलीप जी मेहता साहब ने लिंक भेजी है ऊपर, जो आप देख सकते हैं, जिसमें नरक की रचना है बहुत अच्छे से समझाई है और नरक के दुख बताए हैं। आप सबके लिए वो लिंक बहुत अच्छी है, आप उस लिंक को देखकर तीन लोक के सारे मतलब जो नरकियों के दुख है वो अच्छे से देख सकते हैं। धन्यवाद दिलीप जी। हाँ, तो हम बात कर रहे थे नरक की, तो नरक में घोर दुख है, नीचे नीचे नरक के दुख है। कई लोग कहते हैं कि नरक हमें दिखता नहीं है तो इस दुनिया में नरक है, तो ऐसा नहीं है भाई साहब। नरक एक क्षेत्र है, पूरा उस नरक की भूमियों का, उसकी रचनाओं का, वहां के दुखों का सारा वर्णन है। हजारों गाथाओं में आचार्यों ने वर्णन किया है। समग्र जैन दर्शन तीन लोक की रचनाओं से भरा हुआ है। कोई चीज हमें आंखों से नहीं दिखती तो हम उसका, हम उससे इनकार करें, ये योग्य नहीं है। अनेक लोगों को विश्व पूरा दिखाई नहीं देता। आज हमें कोरोना दिखता नहीं है, आज हमें करंट नहीं दिखता। उन्हें विदेश की यात्रा नहीं की हो, उन्हें विदेश भी नहीं दिखता, तो क्या हम उन सब रचनाओं से इनकार कर दें? क्या हम मना कर दें कि कोई किसी प्रकार का कोई अमेरिका कोई देश है, कोई इंग्लैंड भी कोई देश है, यूरोप कुछ नहीं है, नॉर्थ अमेरिका कुछ नहीं है, साउथ अमेरिका कुछ नहीं है? अरे हमें नहीं दिखता, इसका मतलब ये नहीं है कि वो रचना नहीं है। रचना सर्वज्ञ भगवान ने देखी है और वो हमारे लिए बताई है, और वो सारी रचनाओं का इन सारी जिनवाणी के अंदर किया है। तो हमारी समझदारी इसमें है कि हम उस रचनाओं को पढ़े, समझे और उस पर खोज करें। हमें कोई चीज नहीं दिख रही तो उससे इनकार करना ये समझदारी नहीं है, हमें उसका वर्णन जिनवाणी के द्वारा प्राप्त करना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने ये अभी अधोलोक का वर्णन किया। अब हम थोड़ा मध्यलोक का और ऊर्ध्वलोक का वर्णन पढ़ते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा प्रश्न ये होता है कि आखिर ये मध्यलोक कहाँ है, जहां हम रहते हैं, क्या इसकी रचना है। तो अब मैं आपको मध्यलोक का स्वरूप बताता हूं और इससे अपनी अनेक जो सूरज चांद की जो अनेक प्रकार की जो धारणाएं हैं, हम सूरज पे जा सकते हैं कि नहीं, हम चांद पे जा सकते हैं कि नहीं जा सकते, ये तारे क्या हैं, ये नक्षत्र क्या है, ये ग्रह क्या है, ये स्वर्ग क्या है, तो इन सारी रचनाओं को समझने के लिए हम पढ़ते हैं मध्यलोक। पूजा देखते हैं हम मध्यलोक क्या है। इस अधोलोक के ऊपर मध्यलोक है।
और उस मध्यलोक में कौन कौन निवास करते हैं, क्या उसकी ऊंचाई, थ्योरेटिकल बताता हूं, फिर आपको उसको प्रेजेंटेशन दिखाएंगे। अर्चेश जी पाटोदी जी ने यह प्रश्न किया है कि देवो नारकियों की सबसे कम आयु दस हजार वर्ष है और नारकियों की उत्कृष्ट आयु तैतीस सागर है। तैतीस सागर भी हम किसी लेक्चर में समझेंगे कि ये सागर क्या होता है, ये पल्ल क्या होता है। आप अभी मोटे रूप से समझ लीजिए कि नारकियों की आयु भी बहुत लंबी होती है और दूसरे से लेकर सातवें नरक तक की आयु सागरों से कम नहीं होती और एक सागर में असंख्यात करोड़ पूर्व होते हैं और एक एक करोड़ पूर्व में सत्तर लाख छप्पन हजार कोड़ा कोड़ी वर्ष होते हैं। इतना सामान्य में समझ लीजिए कि नारकियों की आयु छोटी नहीं है, नारकियों की आयु बहुत लंबी है, इसलिए नरक जाने से बचना वही बढ़िया है। अब मध्यलोक देखते हैं, मध्यलोक कहाँ है। सबसे पहले मध्यलोक की क्या लंबाई है, क्या ऊंचाई है, क्या चौड़ाई है, इसको हम जाने। मध्यलोक, ये मध्यलोक, इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है वो एक एक राजू है, क्योंकि ये लोक के ठीक मध्य में है और मैंने बताया था कि जो लोक के मध्य में लोक की चौड़ाई है वो एक राजू है, तो एक राजू इस लोक की चौड़ाई है और एक राजू ही लोक ये मध्य में, मतलब जो त्रस नाड़ी है, जो त्रस नाड़ी का जो राजू का जो शेप है, उस त्रस नाड़ी के अंदर ये मध्य लोक है। अब ये प्रश्न हो सकता है कि उसकी ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई कितनी है इसकी? तो इसकी ऊंचाई जो है, इस लोक की ऊंचाई सुमेरु पर्वत जितनी है। सुमेरु पर्वत एक लाख योजन ऊंचा है। सुमेरु पर्वत की जो जड़ है वो एक हजार योजन पृथ्वी में है और निन्यानवे हजार पृथ्वी तल से वो ऊपर है। तो ऐसा जो एक लाख योजन ऊंचा जो सुमेरु पर्वत है, उतनी ही मध्य लोक की ऊंचाई है। एक राजू बाय एक राजू का चौड़ाई और मोटाई है और ऊंचाई एक लाख योजन की है। अब क्या आप में से कोई बता सकता है कि इस मध्य लोक का घनफल लगभग कितना आएगा? मैं एक मिनट आपके प्रश्न का जवाब का इंतजार करता हूं। मध्य लोक का घनफल कितना आएगा? तो मध्य लोक का जो घनफल है वो लगभग एक घन राजू है। एक राजू, एक राजू वर्ग गुणित एक लाख योजन, इतना मध्यलोक का घनफल है। मध्यलोक में कौन कौन रहते हैं, किन किन का निवास है और मध्यलोक में क्या है? तो मध्यलोक में असंख्यात द्वीप और समुद्र है। सबसे बीच में जम्बू द्वीप है, उसको घेर कर समुद्र है, उसको घेर कर धातकी खंड द्वीप है, धातकी खंड द्वीप को घेर कर कालोदधि समुद्र है। कालोदधि समुद्र को घेर कर पुष्करार द्वीप है। पुष्करार द्वीप को घेर कर पुष्करार समुद्र है। ऐसे असंख्यात द्वीप, असंख्यात समुद्र एक दूसरे को घेरे हुए हैं। आपको ये चित्र दिख रहा होगा, चौकोर ये यहाँ पे चित्र है, चौकोर है, और इस चौकोर के अंदर गोल गोल असंख्यात द्वीप समुद्र है, गोल गोल। उन सब के ठीक मध्य में जम्बू द्वीप है, और मध्य जम्बू द्वीप के मध्य में एक लाख योजन ऊँचा सुमेरु पर्वत है। ये जो नक्शा आपको दिखाया है, ये टू डायमेंशनल चित्र है। इसकी ऊंचाई आप सर्वत्र जो है एक लाख योजन देख लीजिए, माने एक लाख योजन ऊँचा है और एक राजू बाई एक राजू चौड़ा ये मध्य लोक है। इसमें असंख्यात द्वीप समुद्र है, सबके बीच में एक जम्बू द्वीप है। और जैसे कोई चौकोर स्थान होता है तो चौकोर के अंदर यदि हम गोल चीज़ बनाएँगे तो चार कोने छूट जाएँगे। ठीक उसी प्रकार इस मध्य लोक में भी गोल गोल द्वीप समुद्रों के अलावा चार कोने अंत में है, जहाँ पर भी तिर्यंच जीव पाए जाते हैं। अब प्रश्न ये उठता है, हम कहाँ हैं? आप और हम कहाँ रहते हैं? कहाँ है हमारा निवास स्थान? तो इस पृथ्वी के ऊपर जो जम्बू द्वीप है, उस जम्बू द्वीप के आर्यखंड में हम आप सबका निवास स्थान। आज हम जो रह रहे हैं, ये आज हम जम्बू द्वीप में रह रहे हैं। और जम्बू द्वीप के भी सात खंड है, छह पर्वत है, और छह पर्वतों के द्वारा उस जम्बू द्वीप के सात हिस्से हो गए हैं। उन सात हिस्सों के अंदर जो एक भरत क्षेत्र है, उस भरत क्षेत्र का भी एक छोटा सा जो टुकड़ा है आर्यखंड, उस आर्यखंड में आज की पूरी नोन दुनिया है। जो छह हमारे, जो भी हमारे जो कॉन्टिनेंट है, भी हमारे ओशन है, वो जैन दर्शन के अनुसार सब उस भरत क्षेत्र के आर्यखंड के छोटे से टुकड़े में है। ये आपको जम्बू द्वीप का चित्र दिखाया जा रहा है। बहुत बढ़िया। जम्बू द्वीप के ठीक मध्य में ये तो हो गया सुमेरु पर्वत, और इस सुमेरु पर्वत के अलावा छोटा करो, एक मिनट आपको ये छोटा करके दिखाए थे। बहुत बढ़िया, और छोटा। हम्म, इस प्रकार से यदि आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा इसको नीचे
माउस से करो ना।
हम्म, ये है हमारा जम्बू द्वीप। और जम्बू द्वीप के अंदर ये जो नीचे ही नीचे का हिस्सा है, नीचे हिस्से का, यहाँ का जो हिस्सा है, यहाँ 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 हम रह रहे हैं।
ठीक है? अब एक भरत क्षेत्र का आपको चिन्ह कहते हैं। चारों कोनों को मध्य लोक का क्षेत्र कहते हैं। ज्ञान राका का जी का प्रश्न है कि चारों क्षेत्रों को क्या कहते हैं? तो वो जो चार जो क्षेत्र है, जो चार जो कोने हैं, वो चारों कोनों मध्य लोक के अंतर्गत आते हैं। धन्यवाद ज्ञान जी प्रश्न पूछने के लिए। भरत क्षेत्र, आर्यखंड।
क्षेत्र क्या है ये तो बताओ।
हाँ इस जम्बू द्वीप के अंदर सात क्षेत्र है, जिसके सबसे नीचे का जो दक्षिण का जो क्षेत्र है, उसको हम भरत क्षेत्र कहते हैं। अभी आपको एक मिनट मध्य लोक की एक स्लाइड दिखाते हैं। स्लाइड दिखा ये चित्र हटाओ। द्वीप थाली के समान गोल है जम्बू द्वीप और इसका आकार, इसका व्यास एक लाख योजन का है, चालीस करोड़ मील। इसके ठीक मध्य में सुदर्शन मेरु है और इस जम्बू द्वीप में सात क्षेत्र है, भरत, एरावत, विदेह आदि, छह पर्वत है, हिमवन आदि और छह हर एक पर्वत पे एक एक सरोवर है, पद्म आदि सरोवर है, जिन सरोवरों से नदी निकलती है और हर एक सरोवर से दो दो नदी हर एक क्षेत्र में बहती है। माने ये छह सरोवर से चौदह नदियाँ बहती है और वो चौदह नदी सात क्षेत्रों में बहती है। माने प्रत्येक क्षेत्र में दो दो नदी बहती है। अब इस जम्बू द्वीप में कौन कौन रहते हैं? तो इस जम्मू में मनुष्य का निवास है। इसी जम्बू द्वीप के अंदर तिर्यंचों का निवास है। हम आप जहाँ रहते हैं, वहाँ मनुष्य और तिर्यंच दो गति के जीव पाए जाते हैं। मनुष्य तो आप हम सब हैं ही। साथ में दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री, पंचेंद्री, ये सब जीव भी इस मनुष्य लोक में पाए जाते हैं। <coughs> जितने भी अभी हमें लट है, चीटी है, भौरा है, गाय, बेल, घोड़ा है, ये दो इंद्री से पंचेंद्री तिर्यंच है, उन सबका निवास स्थान ये मध्य लोक है। इस मध्य लोक में जो ढाई द्वीप है जहाँ मनुष्य रहते हैं, वहाँ भी तिर्यंच पाए जाते हैं और ढाई द्वीप के बाहर जो असंख्यात द्वीप समुद्र है, वहाँ भी तिर्यंच पाए जाते हैं। इस प्रकार से असंख्यात द्वीप समुद्रों में तिर्यंच जीव पाए जाते हैं मध्यलोक में, और मनुष्यों का निवास केवल ढाई द्वीप में ही है, इसलिए मनुष्य लोक केवल ढाई द्वीप तक कहा जाता है। ढाई द्वीप के बाहर मनुष्योत्तर पर्वत है और उस मनुष्योत्तर पर्वत के बाहर मनुष्य नहीं पाए जाते। ढाई इस मध्य लोक में और कौन कौन रहते हैं? क्या मनुष्य और तिर्यंची रहते हैं कि और भी कोई रहते हैं? तो उसको हम देखते हैं पहले वाले स्लाइड में कि मध्य लोक में कौन कौन रहते हैं।
जम्बू मध्यलोक। किन किन का निवास है मध्यलोक का, ये हम देखते हैं। मध्यलोक में न केवल मनुष्य और तिर्यंच रहते हैं, अपितु मध्यलोक में देव भी रहते हैं। कौन कौन से देव? एक तो ज्योतिषी देव रहते हैं। ज्योतिषी देव का सारा निवास स्थान मध्यलोक में ही है। और भवनवासी और व्यंतर जिनके निवास तो अधोलोक में है, लेकिन वे भी यहाँ पर घूमने फिरने आते हैं। अर्थात उनके भी यहाँ असंख्यात द्वीप समुद्रों में रमण करने के भवन आदि बने हुए हैं, इसलिए भवनवासी और व्यंतर भी मध्यलोक में विहार करते हुए पाए जाते हैं, विचरण करते हुए पाए जाते हैं। ज्योतिषी देव का निवास स्थान ज़रूर ये मध्यलोक है। इस पृथ्वी से 790 योजन ऊपर जाने पर ज्योतिषियों के विमान चालू हो जाते हैं, ज्योतिषी देवों के। ये ज्योतिषी देव कौन है? तो ज्योतिषी देव पाँच प्रकार के हैं। सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र और तारे। इन पाँच को हम ज्योतिषी देवों के अंदर कहते हैं। कौन कौन है ये? सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र, तारे। ये पाँच प्रकार के ज्योतिषी देव होते हैं। क्या सूर्य का विमान ज्योतिषी देव है? क्या चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र ये विमान ज्योतिषी देव है? विमान ज्योतिषी देव नहीं है, ये इनके विमान है। इन विमानों में रहने वाले जो जीव है, वे देव हैं। सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र, तारों में रहने वाले जो देव हैं, वे देव गति के जीव हैं। सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र, तारे, ये तो सब उन देवों के विमान हैं। और ये इस पृथ्वी तल से केवल 790 योजन दूर है। अनेक लोगों का यह कहना है, जैनियों का भी कहना है कि मनुष्य चाँद पर नहीं पहुँच सकता। लेकिन मेरा उन लोगों से प्रश्न है कि किस जिनवाणी में लिखा है कि मनुष्य चाँद पे नहीं पहुँच सकता? क्योंकि मनुष्य का निवास तो निन्यानवे हज़ार योजन ऊपर तक कहा है। तीर्थंकर भगवान के जीव को देवलोक सुमेरु पर्वत पर अभिषेक करने ले जाते हैं। सुमेरु पर्वत की पांडुक शिला पर भगवान का अभिषेक होता है और वो सुमेरु पर्वत की पांडुक शिला इस पृथ्वी तल से निन्यानवे हज़ार है। कितने योजन ऊपर? निन्यानवे हज़ार योजन ऊपर है। तो जब निन्यानवे हज़ार योजन तक मनुष्य का गमन संभव है, विद्याधर भी जाते हैं, चारण रिद्धिधारी मुनि भी जाते हैं तो यदि किसी ने अपनी विद्या आदि के द्वारा यदि चंद्रमा तक पहुँच जाए, क्योंकि चंद्रमा तो केवल 800 योजन दूर ही है 880 योजन दूर ही है 880 योजन तक दूर में ही चंद्रमा आ गया, और जबकि लोक से निन्यानवे योजन ऊपर तक मनुष्यों का निवास कहा है। इसलिए मनुष्य चा, मनुष्य जो है तारे, चाँद तारों तक भी पहुँच सकता है। दिलीप जी मेहता का प्रश्न है अरे विमान लाइव एलिमेंट है, ये विमान लाइव एलिमेंट है कि सिंपल व्हीकल है? ये जो विमान है, ये विमान पृथ्वी कायिक है और ये पृथ्वी कायिक एक जीव है और विमान लाइव एलिमेंट नहीं, विमान तो वास्तव में पृथ्वी, पृथ्वियाँ है। पृथ्वी अचेतन होती है, लेकिन वो पृथ्वी अचेतन भी एक एकेंद्रिय जीव है और वो उन विमानों में रहने वाले जो जीव है वे देव हैं और वे विमान इस सुमेरु पर्वत की परिक्रमा करते हैं और उनकी परिक्रमा करने से ये हमारे यहाँ दिन और रात का भेद होता है। विमानों को चलाने वाले एक प्रकार के ड्राइवर देव होते हैं। पक्षियों में एक आवियोग्य जाति के देव हैं जो कि इन विमानों को ढोते हैं। ये विमान चेतन नहीं है, विमान तो अचेतन ही है, लेकिन विमानों में जो पृथ्वियां हैं उन पृथ्वियों को भी हम एकेंद्रिय जीव गिनते हैं, इसलिए एक अपेक्षा से पृथ्वी का एक जीव है और एक अपेक्षा से जो लोग मानते हैं कि भाई पृथ्वियां तो ऐसी है, मतलब उसमें दो इंद्रिय आदि जीव नहीं है, त्रस जीव नहीं है, तो उस अपेक्षा से भी त्रस जीव नहीं है। मेरे ख्याल से मैंने दिलीप जी का प्रश्न आंसर किया होगा, फिर भी यदि नहीं हो तो आप बता दीजिएगा। तो इस आ, इन इन देव विमानों में रहने वाले जो आभियोग्य जाति के देव है जो कि विमानों को ढोया करते हैं, वो विमान को ढोते हैं और उनके निमित्त से ये यहाँ पर हमारे जो आर्यखंड है यहाँ पर दिन रात का विभाग होता है। जैन दर्शन के अनुसार ये जो मेरु पर्वत है इसकी परिक्रमा लगती है और इसकी परिक्रमा चारों तरफ लगने से जो है अपने यहाँ पे दिन और रात का विभाग होता है। और ये ये जो पूरे ज्योतिषी विमान है, ये सारे ज्योतिषी विमान केवल 190 से लेकर 900 योजन, माने केवल 110 राज 110 योजन की मोटाई में स्थित है, इससे ज्यादा ऊंचे नहीं है। 900 योजन पर जाने पर सारे ज्योतिषी देवों के विमान समाप्त हो जाते हैं। जब 900 योजन तक में ज्योतिषियों के विमान समाप्त हो गए हैं तो फिर मनुष्यों को 900 योजन तक जाने में क्या दिक्कत है? जब मनुष्य का निवास निन्यानवे हजार योजन ऊपर तक कहा है तो 900 योजन तो उसके सामने कोई वस्तु ही नहीं है। सुमेरु पर्वत के पांव के वहां पर जैसे कोई मनुष्य और उसके पांव के वहां घुंघरू के स्थान पर कोई चीज होती है, घुंघरू पांव के वहां होते हैं, ऐसे सुमेरु पर्वत के घुंघरू के समान ये ज्योतिषी देवान है जो कि उसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। भले ही चांद पर का स्थान है, लेकिन चांद पर मनुष्य के पहुंचने का कोई निषेध नहीं है। यदि हम ऊपर निन्यानवे हजार योजन तक जा सकते हैं तो जो 880 योजन दूर चांद है वहां तक पहुंचने में क्या दिक्कत है? अब आप प्रश्न करोगे कि हम देवों के विमान में कैसे घुस सकते हैं? अरे भाई, देवों का विमान बहुत बड़ा होता है, अनेक योजनों का होता है, और उस इतनी बड़े क्षेत्र में यदि हम किसी स्थान पर उतर जाएं तो उसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। जैसे यदि पूरे हिंदुस्तान में तो मोदी जी रहते नहीं है, मोदी जी तो अपने एक महल में रहते हैं। यदि यहाँ पे कोई इस क्षेत्र में आके कोई देव का विमान आ जाए और वो कहे कि अरे ये देव तो मोदी जी से मिला नहीं, तो नहीं मिले तो इसमें क्या आश्चर्य है? कोई पूरे क्षेत्र में व्याप्त के देव नहीं रहता है।
इस प्रकार से ये मध्यलोक का वर्णन है कि मध्यलोक में ज्योतिषी और व्यंतर रहते हैं। ज्योतिषी और भवनवासी ज्योतिषी देव का तो निवास है और भवनवासी व्यंतर यहाँ पर आते हैं। इसके ऊपर फिर एक सात राजू ऊपर, माने इसके ऊपर सात राजू के अंदर ऊर्ध्व लोक है। उस सात राजू जिसमें कि एक लाख योजन कम करना पड़ेगा, क्योंकि एक लाख योजन की सुमेरु पर्वत की ऊंचाई है। तो उस सुमेरु पर्वत की ऊंचाई को छोड़ दिया जाए तो बाकी जो सात राजू का क्षेत्र है, वो ऊर्ध्व लोक का क्षेत्र है और उस ऊर्ध्व लोक में हमारे विमानवासी देव रहते हैं। विमानवासी देव दो प्रकार के हैं। एक तो सोल, एक तो कल्पवासी देव है और एक कल्पातीत है। कल्पवासी देव हम उन्हें कहते हैं जिनमें दस प्रकार की कल्पनाएँ होती है। इंद्र, सामानिक, पारिषद, त्रयस्त्रिश, आत्मरक्ष, लोकपाल, अनिक ऐसे दस प्रकार के देव होते हैं। ये क्या होते हैं? ये तो मैंने आपको शास्त्रीय नाम बताया। जैसे मनुष्य लोक में राजा होता है, उसकी मंत्री होती है, उसकी लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं, उसके अंगरक्षक होते हैं, उसकी प्रजा होती है, उसके उसके जो है हाथी घोड़े होते हैं, और उसके अलावा प्रजा में भी एक ऐसी प्रजा होती है जिसको जिसको बड़ी हीन दृष्टि से माना जाता है, जो पाप आदि करते हैं। तो ऐसे ही दस प्रकार के जो, दस प्रकार के ये जो देवों में जो भेद है, वो वहाँ की व्यवस्था को बताते हैं कि वहाँ भी राजा, प्रजा आदि सब प्रकार की व्यवस्था है। अंतर केवल इतना ही है कि हमारे यहाँ जो है वास्तव में लोगों का डर होता है। हमारे यहाँ पे वास्तव में चारों दिशाओं के अंदर रक्षा करने के लिए हमको चार सीएसपी डीएसपी बिठाने पड़ते हैं। West DSP, east DSP, south DSP, north DSP. लेकिन उर्द लोक में किसी का डर नहीं है। वहाँ केवल ये सारी व्यवस्था शोभा के लिए। वहाँ पे लोकसभा और राज्यसभा की हमारे जैसा व्यवस्था नहीं है कि उसके लिए उनको रोज चिंता करनी पड़े कि कोरोना से लड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, महामारी से लड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा। वहाँ सारी शोभा केवल उनकी मतलब सारी की सारी व्यवस्था केवल स्वर्ग की शोभा के लिए। इंद्र को कोई डर नहीं है किसी से कि उसको अपना बॉडी ना पड़े, लेकिन वो बॉडी गार्ड उसकी शोभा के लिए। ऐसे ही जो वहाँ पर पारिषद है, परिषद में उनको कोई बहुत बड़ा डिस्कशन नहीं करना पड़ता, वे धर्म की चर्चा करते हैं। तो ऐसे सारी चीज़ें जो है उनकी सारी व्यवस्था है वो वास्तव में स्वर्ग की शोभा के रूप में। तो ये दस प्रकार के वहाँ पर देवलोक है, दस मतलब देवों के दस प्रकार के भेद है। ऊर्ध्व लोक के भी अपन डायमेंशन देखते हैं कि डायमेंशन क्या है। तो ऊर्ध्व लोक सात राजू ऊँचा है, सुमेरु पर्वत की चूलिका से ऊपर ऊर्ध्व लोक चालू हो जाता है और इसकी ऊंचाई सात, मोटाई भी इसकी सात राजू है, लेकिन सात राजू में पूरे देवलोक नहीं बसते हैं। देवलोकों का निवास स्थान केवल एक राजू में ही है। गहराई ज़रूर देवलोक की मतलब पृथ्वियाँ जो है, या यूँ कहें, यूँ तो देवलोक अंदर की तरफ़ गहरे सात राजू है, लेकिन जो उनके निवास है, वो केवल एक राजू में है। चौड़ाई यदि अपन औसतन देखेंगे देवलोक की तो कितनी रहेगी? तो चौड़ाई औसत जो देवलोक की है, वो साढ़े तीन राजू है। कितनी है औसत चौड़ाई? साढ़े तीन राजू, सॉरी तीन राजू, क्योंकि पांच राजू जो है मध्यलोक वहां ब्रह्मलोक के वहां है, पांच और एक नीचे छह, छह का यदि अपन एवरेज लेंगे छह बटा दो तीन राजू आएगा। तो तीन राजू इसकी एवरेज चौड़ाई है। तो जब हम यदि इसका घनफल देखेंगे पूरे लोक का, तो सात बाय सात गुणित तीन, seven by seven into three is equal to one forty seven Raju आएगा। लेकिन एक लाख योजन की जो पृथ्वी है उसको हमको माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि वो एक लाख योजन का जो क्षेत्र है वो इस एक सौ सैंतालीस घन राजू में शामिल है। तो एक लाख योजन कम एक सौ सैंतालीस घन राजू, वन फोर्टी सेवन घन राजू माइनस वन लाख योजन, इतना कम जो है, इतना जो है इस ऊर्ध्व लोक का डायमेंशन है, घनफल है। और इसका आकार समान है, इसका आकार किसके समान है? इसका आकार पूरे एक मृदंग के समान है, जो कि हमने पहले आपको बताया था। और इस ऊर्ध्व लोक में एक पृथ्वी है, अधोलोक में सात पृथ्वियां हैं और ऊर्ध्व लोक में एक पृथ्वी है। उस पृथ्वी के ठीक मध्य में सिद्ध शिला है और सिद्ध शिला के ऊपर सिद्ध भगवान विराजते हैं। इस प्रकार से हमारा सामान्य रूप से लोक का वर्णन हुआ। अब मैं आप लोगों को अवसर दूंगा कि आप में से किसी के भी कोई प्रश्न हो तो आप जरूर पूछिए। ये मैंने केवल आपको एक जनरल ओवरव्यू दिया है, वर्णन तो बहुत है जिसको हम घंटों भी करें तो कम है, लेकिन मैंने इसे सामान्य रूप से आपको ये देवलोक का, मध्यलोक का और अधोलोक का वर्णन किया है। अब ये जो हमारा जो लोक है, अब हमारा जो जो विज्ञान है आज का, इस विज्ञान से हमारी कई बातें बैठती है और कुछ चीजों में हम डिफर भी करते हैं। जैसे कि जो उनका जो मतलब उनका जो दिन रात का विभाग है, उनका जो कैलेंडर होता है साल का, वही कैलेंडर हमारे यहाँ है। जिस प्रकार से हमने दिनों की गणना निकाली है, या यूं कहें कि जो जैनियों का जो ज्योतिष होता है और जो मॉडर्न वर्ल्ड का जो आ, जो डेट्स वगैरह होती है, जो ऋतुएं होती है, वो सब एग्जैक्टली मैच करती है। मॉडर्न वर्ल्ड ये मानता है कि सूर्य जो है वो स्थिर है और पृथ्वी घूमती है, और जैन दर्शन ये मानता है कि सूर्य घूमता है और पृथ्वी स्थिर है। अब मैं आप लोगों को प्रश्न के लिए आमंत्रण देता हूं, आप में से किसी का भी कोई प्रश्न हो तो आप पूछिए। दस मिनट का हमारे पास समय है और मैं Jain STUDY GROUP के जितने भी लोग हैं उन सबका भी धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने ये cosmology टॉपिक पे ये लेक्चर देने का मुझे अवसर दिया और इतने बढ़िया विषय को उन्होंने मतलब सब लोगों के सामने रखा। हमारे दिलीप जी मेहता और भी जितने लोग हैं, गाला जी जिन्होंने मुझे फोन किया, सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, प्रमोद का प्रश्न है कि क्या पृथ्वी गोल है जैन दर्शन के हिसाब से? तो जैन दर्शन के हिसाब से तो पृथ्वी जो है पूरी फ्लैट है। हमने जैन दर्शन में पृथ्वी को फ्लैट माना है, है तो वो गोल गोल ही, द्वीप समूह गोल गोल ही है, लेकिन वो पूरा गोल जो स्फेयर है वैसा नहीं है, वो गोल नीचे से है, माने सर्कल है, स्फेयर नहीं है।
हाफ़ मून क्यों दिखता है? हाफ़ मून इसलिए दिखता है क्योंकि हर दिन सूर्य की, देखो चंद्रमा की पंद्रह गलियाँ माना, मानी गई है। तो चंद्रमा रोज एक एक दिन एक एक गली में जाता है और जब वो गली के अंदर जाता है तो एक एक दिन उसकी एक एक कला घटती है। और एक एक कला घटते हुए जब वो सबसे आखिरी की गली में जाता है तो अमावस्या आ जाती है और जब वो वापस अंदर आता है तो एक एक कला बढ़ती जाती है और जब वो सबसे अंदर की गली में होता है तो सूर्य की, चंद्रमा की सारी कलाएँ प्रकट होती है और चंद्रमा की सारी कलाएँ प्रकट होने से वो पूर्णिमा का दिन कहलाता है। इसलिए जब वो आखिरी गली में होगा तो वो अमावस्या होगी और सबसे पहली गली में होगा तो पूर्णिमा होगी और बीच की गली में होगा तो हाफ़ मून दिखेगा। चंद्रमा की पंद्रह गलियाँ होती है, चंद्रमा इसलिए पूरी चंद्रमा की एक साइकिल एक महीने में कंप्लीट होती है। पंद्रह दिन बाहर जाता है, पंद्रह दिन अंदर आता है, ऐसे पूरी चंद्रमा की एक साइकिल एक महीने में कंप्लीट हो जाती है। सूर्य की जो है गलियाँ, वो सूर्य की गलियाँ 180 है। तो 180 गली में वो बाहर 180 दिन बाहर जाता है और 180 दिन वो अंदर आता है। तो छह महीने जब वो बाहर जाता है तो सूर्य की रोशनी कम होती जाती है, रात बढ़ते हैं, दिन घटता जाता है। और जब वो आता है तो दिन बढ़ते हैं, रात कम होती जाती है। जब सबसे अंदर की गली में होता है तो दिन सबसे बड़ा होता है, रात सबसे छोटी होती है। जब सबसे बाहर की गली में होता है तो रात होती है और दिन सबसे छोटा होता है। इस प्रकार सूर्य चंद्रमा के गमन के कारण, माने सूर्य के 180 गली में घूमने के कारण ये सारे दिन रात जो है बढ़ते घटते हैं। सूर्य की कुल 180 गली है 180 में बाहर जाना 180 अंदर जाना, ऐसे 360 दिन में पूरा एक साल कंप्लीट हो जाता है। पूरी सूर्य की कंप्लीट एक साइकिल हो जाती है। जो कला है, कला मतलब एक एक अंश सूर्य का प्रकट होना, या सॉरी चंद्रमा की एक एक कला माने एक एक अंश उसका घटते जाना, अथवा एक एक अंश घटते जाना, इसको हमने कलाएँ कहा है। जो हीट है, सूरज के जो हीट हम महसूस करते हैं उसे क्या कहेंगे? अगर अगर विमान अजीब है तो क्या ये उसका रथमयी प्रकाश है? क्या फिर देवों के ये हीट है? नहीं लगता। देखो, उसको जैन दर्शन में जो सूर्य में जो स्थित पृथ्वी है उसको ठंडा माना है। सूर्य की प्रभा ज़रूर उष्ण है, लेकिन सूर्य मूल में शीतल है। सूर्य की प्रभा उष्ण है, सूर्य मूल में शीतल है। हरेश गाला जी का प्रश्न है, हरेश गाला जी का तो थैंक यू मैसेज है। थैंक यू हरेश जी, आपने मुझे मौका दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत थैंक you. Dilip जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और भी यदि किसी के प्रश्न हो, दो चार मिनट हम और रखेंगे और उसके बाद ग्यारह तीस पे ये पूरा लेक्चर समाप्त हो जाएगा।
एक कोई प्रश्न हो किसी का। पृथ्वी व्हाट इज और किरणें कहाँ है? हाँ रुपेल जी गोगरी जी ने प्रश्न किया है, क्या दो सूर्य और दो चंद्रमा होते हैं? रुपेल जी बिल्कुल सही कहा, जैन दर्शन के हिसाब से दो सूर्य और दो चंद्रमा है, इसलिए पूरे जम्बू द्वीप को चक्कर लगाने में एक सूर्य दो दिन लगते हैं और एक चाँद को भी दो दिन लगते हैं। तो हमारे यहाँ जो पहले दिन सूर्य आता है, अगले दिन वो नहीं आता, अगले दिन दूसरा सूरज आता है। वो जो हमारे यहाँ आज जो सूर्य आया है वो तीसरे दिन आएगा, आज जो हमारे यहाँ चंद्रमा है वो तीसरे दिन आएगा, तो अगले दिन कहाँ रहेगा? तो हमारे जो ठीक सामने एरावत क्षेत्र है, उस एरावत क्षेत्र में आज का सूर्य कल रहेगा, आज का चंद्रमा कल एरावत में रहेगा। परसों हमारे यहाँ जो आज एरावत क्षेत्र में है वो हमारे यहाँ कल आएगा, सॉरी कल हमारे यहाँ आज का एरावत का सूर्य और चंद्रमा आएगा और आज के सूर्य और चंद्रमा हमारे यहाँ का कल एरावत में रहेगा। इसे दो दिन में पूरा सूर्य प्रदक्षिणा करता है और दो ही दिन में चंद्रमा प्रदक्षिणा करता है। और किसी का कोई प्रश्न है? छह मिनट और है हमारे पास में, यदि किसी का कोई प्रश्न हो तो और पूछ लीजिए। और ऐसा भी आप Jain STUDY GROUP पे हमेशा प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए हमेशा उपलब्ध रहूँगा। दिलीप जी मेहता और गाला जी के संपर्क में हूं, तो कोई भी यदि आपका प्रश्न भविष्य में भी होगा तो मैं आपके उस प्रश्न का जवाब देने के लिए सहर्ष तैयार रहूंगा, क्योंकि चीजें बहुत सारी है। अभी हमने एक विषय पूरा छोड़ दिया कि जो मॉडर्न ज्योग्राफी है उससे हमारे जैन दर्शन में क्या-क्या सिमिलरिटीज है, क्या-क्या डिफरेंसेस है, ये सारी चीजें अभी हमने कवर की है। और भी बहुत सारी, आ, मैं आपको प्रेजेंटेशन भी ठीक से दिखा नहीं पाया, मॉडल भी दिखा नहीं पाया, उन सब बातों के लिए मैं आपका क्षमा प्रार्थी। मेरी तैयारी थोड़ी कम रही, जिससे मैं जितना आपको बता सकता था एक एक चीजें जो डायग्राम के माध्यम से वो मैं नहीं दिखा पाया। मैंने बहुत कोशिश की यद्यपि, लेकिन फिर भी अनेक कमियां इसमें रही है, जिसके लिए आप लोग मुझे क्षमा करेंगे। एक योजन कितना होता है? तो एक, एक योजन जो है वो चार हजार योजन का है, और चार हजार योजन एक यो, ए, सॉरी, एक योजन चार हजार मील का है और एक मील 1.64 किलोमीटर, तो लगभग साढ़े छह हजार किलोमीटर एक योजन होते हैं।
लिंक दे दो ना अहमदाबाद
चार कोनों में दो इंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय तक के तिर्यंच पाए जाते हैं।
अहमदाबाद के लेक्चर्स के लिंक दे दो।
इसके अलावा ये जो तीन लोक के ऊपर पूरे घंटे के लेक्चर्स है जो आपको यूट्यूब पे मिल जाएँगे, मेरे द्वारा किए गए अहमदाबाद में लेक्चर है, जो I am की एल्यूमनी के जो, आ, नाटक I am alumni का जो ऑडिटोरियम था वहां हमने किए थे, तो वो तीन लोक के पूरे उसमें वीडियो डले हुए हैं, आप वहां से भी देख सकते हैं। एंड यूट्यूब पे यदि आप, अ, सर्च करेंगे Prakash Chhabra तीन लोक, तो आपको वो सारे लेक्चर मिल जाएँगे।
कई लोग, हाँ ये आदित्य जी का प्रश्न है कि ये कई लोग कहते हैं कि एक योजन बारह किलोमीटर का है, तो योजन दो प्रकार के हैं, एक प्रमाण योजन, एक व्यवहार योजन। प्रमाण योजन होता है वो चार हजार मील का होता है, और जो व्यवहार योजन है वो उससे पांच गुना, पांच सौ गुना कम होता है। मनुष्यों की जो ऊंचाई नापी जाती है वो व्यवहार नापी जाती है, जो कि पांच सौ गुना कम है। और जो ये जितनी भी अकृत्रिम रचनाएं इनकी ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई नापी जाती है वो प्रमाण योजन से नापी जाती है, जो बहुत बड़ा है। संक्षेप में समझिए कि दुनिया बहुत बड़ी है। अभी जो हमको ये जो दिख रही है ये दुनिया बहुत छोटी सी दिखती है। ये जो हमारा लोक है, ये दुनिया, आज हम इस दुनिया को पूरा देखें तो ये कुछ योजनों में आ जाएगी, जबकि जैन दर्शन के अनुसार मध्य लोक भी 45 लाख योजन का है, मध्य लोक के अंदर सॉरी मनुष्य लोक 45 लाख योजन का है, और मध्य लोक तो असंख्यात द्वीप समुद्र का है। इसलिए हमारी आपकी दुनिया बहुत छोटी है, विश्व बहुत बड़ा है। इस विश्व में अनेक प्रकार की स्वर्ग नरक सब है। पाप का फल नरक है, पुण्य का फल स्वर्ग है, और पाप पुण्य से परे अपने आत्म ध्यान का फल मोक्ष है। और किसी का कोई प्रश्न है? ये जो हम जो जैन दर्शन के हिसाब से जो आज की पूरी दुनिया है, ये भरत क्षेत्र के आर्यखंड का एक छोटा सा टुकड़ा है। पूरी दुनिया भरत क्षेत्र के आर्यखंड के छोटे से हिस्से में, क्योंकि पूरा जम्बू द्वीप जो है वो एक लाख योजन का माना गया है, और भरत क्षेत्र भी जो है वो उसका एक बटा, आ, एक बटा एक सौ उनसत्तरवा लगभग हिस्सा माना गया है। तो एक लाख का यदि हम एक हजार योजन सौवा हिस्सा भी माने, दो सौवा हिस्सा भी माने, तो भी पांच सौ योजन लगभग निकलता है, पांच सौ छब्बीस योजन। और पांच सौ छब्बीस योजन में भी आ, चा, एक चालीस लाख, मतलब लगभग चार लाख पांच सौ योजन, एक योजन एक हजार योजन में चालीस लाख मील होते हैं। लाख मील की पूरी विश्व मत, पूरा जम्बू द्वीप मतलब बीस लाख योजन का केवल भरत क्षेत्र है। तो बीस लाख योजन, बीस लाख मील का, तो बीस लाख मील का पूरा भरत क्षेत्र है, बीस लाख मील का भरत क्षेत्र है। जो आज की जो दुनिया है वो केवल लगभग दस बीस हजार मील की है। तो कहाँ दस बीस हजार मील और कहाँ दस बीस लाख मील, इसलिए जो दुनिया है वो बहुत छोटी है और भरत क्षेत्र भी बहुत बड़ा है। इस प्रकार मैं यहीं समाप्त कर, बाकी शेष चर्चा हम Jain STUDY GROUP के माध्यम से करते रहेंगे। आप सब लोगों ने इस वीडियो को देखा, Jain STUDY GROUP के मंच पे आए आप और आपने इस Jain Cosmology लेक्चर का लाभ लिया। मैं सभी आयोजकों को धन्यवाद देता हूं, सभी लोगों को जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र। नमोकार मंत्र बोल के मैं अपनी बात समाप्त करूं। जिनवाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक नमो सदा देखती। आप सब लोग नौ बार नमो पढ़िए। जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र, जय Thank you so much.